The next instrument is rubrics. Rubrics बहुत अच्छा तरीका है बच्चों के बिहेवियर्स को मेज़र करने का। A rubric is a printed set of guidelines that distinguishes performances or products of different quality. यानी इसमें हम क्या करते हैं, हम डिफरेंट स्टेजेस बना लेते हैं। जैसे चार कॉलम मैंने बना ली, मैं देखना चाहती हूँ ग्रुप वर्क में बच्चे किस तरह से काम करते हैं। तो पहला लेवल मैं ये बना सकती हूँ कि जी बच्चों ने अपना काम, अपने, अपनी जो जिम्मेदारी थी उसको उन्होंने पूरा किया या अपना काम उन्होंने मुकम्मल किया। दूसरा जो है लेवल वो ये है कि बच्चों ने उसको साथ वाले बच्चों के साथ शेयर भी किया या उनको उनके मशवरे से उन्होंने किया। तीसरे में हम बता देते हैं कि बच्चा ना सिर्फ अपना काम कर रहा है बल्कि दूसरे को भी गाइड कर रहा है। और आखिरी हम बना लेते हैं कि बच्चा ना सिर्फ दूसरों को गाइड कर रहा है बल्कि उनको फीडबैक भी दे रहा है और काम को कंसोलिडेट करने की भी कोशिश कर रहा है। थोड़ा उसमें लीडिंग आस्पेक्ट भी आ जाता है कि वो उस ग्रुप को लीड करने की कोशिश कर रहा है। तो बिल्कुल इसी तरह बिगिनर्स है, बिगिनर्स से लेकर अकम्प्लिश तक, मास्टर वगैरह जो इसके अंदर मुख्तलिफ स्टेप्स आए, हम इस तरह से बिहेवियर्स को पूरे का पूरा डिफाइन कर लेते हैं। फिर हम देखते हैं कि हमारे बच्चे का जो रवैया है वो हमारे किस दर्जे के बिहेवियर के साथ मैच कर रहा है और हम उसको आराम से टिक कर देते हैं। इसका बनाना ज़रूर मुश्किल है, लेकिन इसको एडमिनिस्टर करना ऑब्जर्वेशन से कहीं ज़्यादा आसान है, क्योंकि वहाँ को आप सारा खुद लिखना पड़ता है, यहाँ ऑलरेडी लिखा हुआ है और आप बस उसको टिक करते चले जाते हैं। A rubric has descriptions that define what to look for at each level of performance. तो चूंकि जैसे मैंने अर्ज किया वो सारी परफॉर्मेंस हमने लिख लेनी है। Rubrics also often have indicators providing specific examples or telltale signs of things to look for in work. यानी जब कोई चीज़ें चल रही हैं तो आप देखते हैं कि बच्चे कहाँ कहाँ पे क्या क्या, अब ये पहले से हमने लिखा होता है कि वो ये ये चीज़ें करेंगे, जैसे पार्टिसिपेट करेंगे, जैसे क्वेश्चन का आंसर करेंगे, जैसे खुद से कोई क्वेश्चन करेंगे, या जैसे किसी सवाल का जवाब वो क्लास के सामने आके देंगे। तो हमने डिफरेंट लेवल्स बना लिए, हम समझते हैं कम से लेके ज़्यादा तक किस तरह के लेवल्स हो सकते हैं। तो फिर आ, ये तीन तरह की Rubrics हो सकती हैं, होलिस्टिक रूब्रिक है, एनालिटिक रूब्रिक है और डेवलपमेंटल रूब्रिक है। होलिस्टिक रूब्रिक में हम ये करते हैं कि पूरे रूब्रिक के या मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ को एक ही डिजिट में या एक ही वर्ड में एक्सप्लेन करते हैं। मतलब आप कहते हैं कि जी इस ग्रुप एक्टिविटी में इस बच्चे ने सात में दस में से सात लेवल पे इसको परफॉर्म किया, ठीक है, यानी पूरी आप असेसमेंट इकट्ठी बताते हैं। एनालिटिक रूब्रिक है, उसमें आप हर एक इंडिकेटर के बारे में अलग अलग चीज़ें बताएंगे, इसका फ़ायदा है। मसलन डिसिप्लिन ये था, पार्टिसिपेशन ये थी, डीलिंग बच्चों के साथ ये थी, पीयर रिलेशनशिप जिसको हम कहते हैं, पीयर रिलेशनशिप इस तरह से था, उसका इनिशिएटिव कैसा था, क्या वो खुद इनिशिएटिव ले रहा है, क्या वो इंडिपेंडेंट है। तो ये चीज़ें हम चूँकि बारी बारी देख रहे हैं तो हमने उनको अलग अलग से बयान करना है, दूसरे लफ्ज़ों में एनालाइज करके बताना है कि जो होलिस्टिक परफॉर्मेंस थी उसमें कौन सी परफॉर्मेंस किससे ज़्यादा बेहतर थी। उसके बाद है जी डेवलपमेंटल, जिसमें हम ये करते हैं कि साथ साथ बताते जाते हैं कि अब पहले बच्चा कहाँ पे था, अब बच्चा कहाँ आ गया है, और इस तरह से जैसे जैसे वो अगली अगली स्टेजेस पे जाता जाएगा अपनी उम्र के साथ, अपने स्किल्स के साथ या वक्त के साथ, टाइम के साथ, तो वो चीज़ें हम बताएंगे कि क्वार्टर में जब पहला क्वार्टर था क्लासरूम का तो बच्चा डिपेंडेंट था, दूसरे में वो इंडिपेंडेंट हो गया और तीसरे में वो शेयरिंग और कोलैबोरेटिंग भी उसने सीख ली। सो ये डेवलपमेंटल है rubrics. Children can be assessed by using the following developmental rubrics. तो ये जो डेवलपमेंटल Rubrics जिसमें मैंने बताया कि हम बच्चों को stage by stage, time by time, grade by grade देखते हैं, उसमें क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं। Classifies and orders objects, compares and contrast objects, organizes information. हम बच्चों में ये देखते हैं कुछ खसूसियत, जिस तरह की मैं बात कर रही हूँ कि बच्चा किस तरह से चीज़ों को क्लासीफाई कर सकता है। आपको पता है जब हम पियाजे की थेरी, जो जीन पियाजे है, उनकी जो कॉग्निटिव थेरी है, उसको जब हम अप्लाई करते हैं तो हम देखते हैं कि जो हमारा सात साल का बच्चा है वो क्लासिफिकेशन कर सकता है, यानी चीज़ों को छोटे से बड़े या बड़े से छोटा, असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में तरतीब दे सकता है। तो हमने देखना है कि वो तरतीब अभी देना नहीं शुरू हुआ या देना शुरू हो गया है या इससे आगे निकल गया है। अब क्या वो चीज़ों को कंपेयर और कंट्रास्ट कर सकता है? जैसे प्रेप के बच्चे भी छोटे जो पाँच या छः साल के हैं, हम उनको अक्सर एक्टिविटीज़ देते हैं फ़र्क तलाश करें दो चीज़ों के बीच में, तो हम ये भी देख सकते हैं कि क्या वो दो, दो चीज़ों में फ़र्क कर सकते हैं या सिमिलैरिटीज़ ढूंढ सकते हैं या इख्तलाफ ढूंढ सकते हैं। फिर अपनी इन्फॉर्मेशन को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। जैसे कई दफ़ा बच्चों को स्टोरी सुनाई जाती है जंबल फॉर्म में या सेंटेंस बताया जाता है जंबल फॉर्म में, और फिर वो उसको ऑर्डर में लाते हैं, तरतीब में लेके आते हैं, स्टोरी को तरतीब में लेके आते हैं। फिर कॉन्सेप्ट कैसे बनाते हैं, ड्रॉज कंक्लूजन, जो कंक्लूजन बच्चे निकाल रहे हैं या बना रहे हैं वो किस बेस पे निकाल रहे हैं। जैसे मैंने अर्ज़ किया कुछ बच्चे मेंटली काम करते हैं और अचानक आपको नतीजा बताते हैं, कुछ उसके ऊपर थोड़ा थोड़ा काम कर रहे होते हैं, उंगलियों पे गिन रहे हैं या प्रोसेस कर रहे हैं या लिख के कर रहे हैं, तो कुछ और ऐसे तरीके इस्तेमाल करते हैं जिससे वो अपने प्रॉब्लम के सॉल्यूशन तक पहुंच जाएं। एनालाइज कॉन्सेप्ट, कोई कॉन्सेप्ट आप उनको दें तो वो उसमें से एनालाइज कर सकें। जैसे आप कर सकते हैं कि जब आप विजिट के लिए जाते हैं तो किस तरह के एरियाज़ आपको अच्छे लगते हैं, वो माउंटेन्स के होंगे, क्या वो प्लेन्स के होंगे, या आप ट्रैवल करेंगे तो किन किन चीज़ों से कर सकते हैं। जैसे आप एरोप्लेन से कर सकते हैं, ट्रेन से कर सकते हैं, कार से कर सकते हैं। तो आपने उनसे इस तरह की जब चीज़ें पूछेंगे तो वो उनका एक एनालिटिक कॉन्सेप्ट बनते हैं कि क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं किसी एक मकसद के लिए। Then synthesizes ideas. अब वहाँ पे हमने एनालाइज करने को कहा था, यहाँ हम उनको सिंथेसाइज करना भी देख लेते हैं कि भाई अब उन आइडियाज़ को उन्होंने मिला कैसे लिया, इकट्ठा कैसे करके किसी एक कॉन्सेप्ट पे कैसे पहुँचे। जैसे हम उनको दो चार सोल्यूशंस बताते हैं किसी चीज़ के और फिर कहते हैं कि बेहतर सोल्यूशन क्या होगा, तो वो उसमें से पिक करते हैं। एंड देन एस्टिमेट्स। अब ये एस्टिमेट थोड़ा और है, यानी आगे है, कॉग्निटिव प्रोसेस है कि जिसमें आप एक चीज़ को होते हुए देखते हुए नई चीज़ का अंदाज़ा लगाने की कोशिश करते हैं। ये वो सारे एक्ट्स हैं, परफॉर्मेंसेस हैं, जिनको हम मिसाल के तौर पर हमने आपको बताया है कि ऐसी चीज़ों को आप Rubrics के ज़रिए बड़ी आसानी के साथ मेज़र कर सकते हैं कि हमारा बच्चा डेवलपमेंटली अब कौन सी स्टेज पे पहुंच गया है, क्या अभी एनालाइज कर सकता है, सिंथेसाइज नहीं कर सकता, या सिंथेसाइज भी कर सकता है, या अगर सिंथेसाइज कर लिया है तो चूंकि ये ब्लूम्स टेक्सोनॉमी की सारी शक्लें हैं ना, तो क्या सिंथेसाइज कर सकते हैं, तो क्या एस्टिमेट या इवेलुएशन की तरफ भी आ रहा है, थोड़ा आगे भी जा रहा है, तो ये हमें Rubrics बहुत अच्छे से बताती हैं।